अस्सलाम viewers, मैं Rizwan Cheema, I welcome back with another video of Blue World City Islamabad. आज के इस वीडियो में आपको blue world city में जो डेवलपमेंट हो रही है, जनरल के जो पांच सेक्टर्स हैं उनमें से जो सेक्टर नंबर फाइव है, इस वीडियो के एंडिंग पार्ट में कुछ साइट पे आंधी की वजह से मैं वीडियो कंप्लीट नहीं कर सका, लेकिन मैं तमाम सेक्टर्स की इंडिपेंडेंट वीडियोज़ बना दूंगा। राइट now जो फुटेज देख रहे हैं वो आपको वन ट्वेंटी फोर कनाल का हॉस्पिटल का प्लॉट, ट्रफलगर स्क्वायर और उसकी बैक साइड पर जो हॉलीवुड ब्लॉक है उसकी आप एरिया देख सकते हैं कि वो एरिया कैसा है। इस वीडियो में जो जनरल के पाँच सेक्टर हैं उनमें से सेक्टर फाइव की मैं कुछ एक्सप्लेन करूंगा चीज़ें, और बाद में मैं सेक्टर वन से लेकर सेक्टर फाइव तक इंडिपेंडेंट सेक्टर की सेपरेटली वीडियो बना दूंगा। बाद में गूगल अर्थ में मैं चीज़ें एक्सप्लेन कर दूंगा। राइट now जो पॉइंट आपने देखा है ये कौन सा पॉइंट बनता है। ओवरसीज़ की बात करें तो ओवरसीज़ के टोटल उन्नीस डिस्ट्रिक्ट्स हैं। उन्नीस में से एक डिस्ट्रिक्ट ज़मीन पे प्रॉपरली एग्जिस्ट करता है, district one, district two partially exist करता है, और डिस्ट्रिक्ट थ्री से लेकर डिस्ट्रिक्ट नाइनटीन तक एग्जिस्ट नहीं करते। तो ओवरसीज़ का टोटल अगर हम बात करें blue world city के स्टार्टिंग से लेकर अब तक, तो टोटल सिर्फ पाँच परसेंट काम हुआ है, और जनरल सेक्टर जो है उसमें इंडिपेंडेंटली आपको पच्चीस से तीस परसेंट डेवलपमेंट देखने को मिलती है। ये दोनों सेक्टर ज़मीन पर एग्जिस्ट करते हैं, बाकी सेक्टर अभी ज़मीन पर एग्जिस्ट कर रहे हैं, जिसमें स्पोर्ट्स वैली है, जिसके ब्रांड एम्बेसडर शोएब अख्तर ने पब्लिकली खड़े होकर कहा था कि हाँ इस सेक्टर की डिलीवरी मेरे जिम्मेदारी है, तो उस सेक्टर पर development as compare to any other sector, water front या कोई भी और ब्लॉक कह लें, उनसे ज़्यादा तेज़ी से हो रही है। जहाँ पे पाँच मरले का प्लॉट आपका बाईस लाख रुपये का है, सिर्फ डेढ़ लाख रुपये से आप पाँच मरले का प्लॉट बुक कर सकते हैं। राइट now जो फुटेज देख रहे हैं ये School Avenue की है, और School Avenue के लेफ्ट साइड पे सेक्टर वन और सेक्टर टू है, और राइट साइड पे सेक्टर फाइव है। सेक्टर फाइव की अगर बात करें, चूँकि आज की वीडियो में स्पेसिफिकली कुछ एरिया सेक्टर फाइव का ज़्यादा है, तो सेक्टर फाइव के अंदर आपको मेनली जो प्लॉट्स मिलते हैं वो पचास बाई नब्बे एक कनाल या फिर पाँच सौ गज़ के प्लॉट मिलते हैं, और दूसरे जो प्लॉट्स मिलते हैं यहाँ पे वो seventy five into one twenty दो कनाल या एक हज़ार गज़ के प्लॉट आपको General Sector 5 में मिलते हैं। और सेक्टर फाइव की डेवलपमेंट कह लें कि बाकी कंपैरिजन टू जनरल के जो वन से लेकर फोर सेक्टर हैं उनके इक्वल डेवलपमेंट है, यानी एक ब्लॉक इतना बड़ा है कि जनरल के बाकी चार ब्लॉक मिला लें तो इनके इक्वल आता है। तो इस लिहाज से इस सेक्टर की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस बनती है। इस वक्त जो फुटेज देख रहे हैं मेन बुलेवर्ड पे जो रिजर्व प्लॉट हैं, ये सोसाइटी की तरफ से मोस्ट प्रोबेबली कमर्शियल प्लॉट या फिर लेटेस्ट स्टेज पे जाके इन प्लॉट्स को रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स के तौर पे लॉन्च किया जाएगा, वो प्लॉट्स हैं। और बैक साइड पे जहाँ पे कंस्ट्रक्शन होती हुई नजर आ रही है दो घरों पे, ये सारे प्लॉट्स जो एक कनाल के प्लॉट्स बनते हैं। और लेफ्ट साइड पर जहाँ पे आपको जू और ग्रीन एरिया लिखा हुआ नजर आ रहा है, ये सेक्टर जो है ये बेसिकली सेक्टर थ्री या सेक्टर टू, सेक्टर टू बेसिकली उसका एरिया बनता है, सेक्टर फोर सॉरी उस एरिया बनता है जहाँ पे जू भी है, पीछे बैक साइड पे कुछ एरिया जो नॉन डेवलप्ड है, लिटिगेटेड है सेक्टर जी का, उसके अलावा जो बाकी एरिया है उसमें डेवलपमेंट भी हो रही है। जनरल ब्लॉक में इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट आपको देखने में इसलिए मिलती है क्योंकि ट्वेंटी सेवनटीन में जब blue world city को लॉन्च किया गया था तो जनरल ब्लॉक पहली रेजिडेंशियल इन्वेंट्री थी, यानी कि blue world city में अगर आप एंटर होते हैं गेट से तो आपको गेट से एंटर होने के बाद तकरीबन टू पॉइंट फोर या टू पॉइंट फाइव किलोमीटर के बाद पहली रेजिडेंशियल इन्वेंट्री स्टार्ट होती है, जहाँ पे आपको ये वाली साइड मिलती है। ये जो जनरल का सेक्टर बनता है, ये सारा एरिया जो बनता है, यहाँ पे कमर्शियल एरियाज़ भी हैं, रेजिडेंशियल भी हैं, लेकिन मेनली जो blue world city के जो प्लॉटिंग हुई है, जिससे मेंबर से पैसे इकट्ठे किए गए हैं, उन एरियाज़ में development comparison to other societies थोड़ी स्लो नज़र आती है। उसकी वजह ये में भी कि साइट पे सोसाइटी ने इसको blue world city को टूरिस्ट सिटी के तौर पे प्रमोट किया है और टूरिस्ट सिटी के तौर पे प्रमोट किया तो ज़ाहिर सी बात है कि आपको ऐसी अट्रैक्शंस भी साइट पे बनानी पड़ती हैं। अट्रैक्शन साइट पे ऐसी बनाई गई कि हॉर्स मैस्कॉट देख लें कि दुनिया के टॉलेस्ट हॉर्स मैस्कॉट जो है वो blue world city में एग्जिस्ट करते हैं। उसके साथ फोर्सेज कैडेट कॉलेज जो ऑपरेशनल है वो देख लें आप। उसके अलावा ब्लू मॉस्क का रेप्लिका बन रहा है, फिर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा बुर्ज अरब के रेप्लिका की, तो रेप्लिका की। तो ओवरऑल जो डेवलपमेंट है वो उस तरफ ज़्यादा है कि जिसकी आपकी कॉस्मेटिक ब्यूटी या ओवरऑल जो सोसाइटी का इमेज होता है वो ज़्यादा बेहतर हो एज़ कम्पेयर टू उन मेंबर्स के जिन मेंबर्स ने blue world city में इन्वेस्टमेंट कर रखी है। General Sector 5 के अंदर जो एक कनाल और दो कनाल के प्लॉट्स हैं, ये तमाम के तमाम प्लॉट्स जो हैं ये डेवलप्ड हैं, मोस्टली तकरीबन के लिए 80 से 90 परसेंट डिलीवर्ड हैं और ये तमाम के तमाम प्लॉट्स जो हैं ये कैश पे अवेलेबल हैं। यानी कि अर्ली डेज़ में जिन मेंबर्स ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की थी, प्लॉट्स प्रोक्योर किए थे, आज वो मेंबर्स सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। जनरल का sector 5 का कुछ पार्शियल या थोड़ा सा पार्ट ऐसा जो लिटिगेटेड है, 80 परसेंट एरिया इसका फिर भी क्लियर्ड है। वो मैं गूगल अर्थ पर जब आके रख के मैप एक्सप्लेन करूँगा तो आपको आइडिया हो जाएगा मैं किस एरिया की बात कर रहा हूँ। अब ओवरऑल General Sector 5 के अंदर जितना एरियाज़ बनते हैं जो सोसाइटी की तरफ से अभी डेवलप किए गए हैं, उन एरियाज़ में जिन मेंबर्स ने अपनी प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन करनी है, डेफिनेटली उनके पास ये विंडो है कि आपने बहुत लो कॉस्ट पे प्लॉट खरीद रखा है। फ्यूचर में जब स्मार्ट सिटी इंटरचेंज के साथ ब्लू वर्ल्ड का रोड कनेक्ट होगा तो आपको डेफिनेटली मोटरवे से एक्सेस भी मिल जाएगी, चक्री रोड की एक्सेस ऑलरेडी है और बैक साइड से अडयाला की एक्सेस हो जाएगी। तो फ्यूचर में जो blue world city, capital smart city, D H A nine, Faisal town, ये जितने प्रोजेक्ट्स बनते हैं ये इस्लामाबाद का दरवाज़ा होंगे। मोटरवे पे कैपिटल स्मार्ट सिटी का फ्रंट है 23 किलोमीटर। अब जीटी मोटरवे के साथ ही बिल्कुल आपका जो blue world city का डाउनटाउन है वो भी बन रहा है। तो जब मोटरवे इंटरचेंज से blue world city को कनेक्टिविटी मिलेगी तो इन मेंबर्स के जिनके पास ऑलरेडी साइट पर डेवलप्ड और पोजेशनेबल प्लॉट्स होंगे, डेफिनेटली उनको सबसे ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा। आज की डेट में अगर मुझसे कोई पूछता है कि यार मुझे इन्वेस्टमेंट करनी है blue world city में तो कौन सा ब्लॉक रिकमेंडेड है, तो दो ही ऑप्शन है। या तो आप स्पोर्ट्स वैली में प्लॉट बाय करें डेढ़ लाख की बुकिंग से, या फिर आप जो अवामी ब्लॉक है वहाँ पे प्लॉट बुक करें। अवामी ब्लॉक मोटरवे के राइट साइड पे आएगा, अवामी नेस्ट के नाम से। अवामी ब्लॉक के अंदर भी प्लॉट जो है वो आपको इसलिए बेनिफिशियल हैं कि जब इंटरचेंज से रास्ता मिलेगा तो अवामी ब्लॉक के जो मेंबर्स होंगे जिन्होंने बहुत सस्ते प्लॉट खरीद रखे हैं, यानी कि सतासी हज़ार पाँच सौ से जिनकी बुकिंग है प्लॉट की, इतनी मिनिमम बुकिंग के साथ वो लोग भी अपने प्लॉट पर मैक्सिमम जो बेनिफिट है या रिटर्न इन्वेस्टमेंट है वो एंजॉय कर सकेंगे। तो मेरा ख्याल है कि स्पोर्ट्स वाली ब्लॉक इसलिए भी प्रोमिनेंट है कि एक पब्लिक फिगर जो इंटरनेशनली रिनाउंड है शोएब अख्तर, उनके नाम से उन्होंने आके पब्लिकली blue world city की बैलेटिंग में खड़े होकर कहा कि हाँ मैं इस प्रोजेक्ट को ओन करता हूँ, अगर नहीं डिलीवर होता तो मेंबर्स मैं उनका जिम्मेदारी लेता हूँ। तो आपको डेफिनेटली एक इंटरनेशनल सेलिब्रिटी पर ट्रस्ट करना तो बनता है, इसलिए स्पोर्ट्स वैली सबसे सेफेस्ट ब्लॉक बनता है आज की डेट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए। अब इसमें इस पार्ट से आगे मैं करता हूँ गूगल अर्थ की इमेज ऐड, ताकि आप मेंबर्स को बेटर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि जनरल का sector 5 या स्कूल रोड जो है इसके राइट और लेफ्ट साइड पे एरिया कौन सा बनता है। अगर इसमें blue world city का ओवरऑल जो जनरल का सेक्टर 1 से लेकर sector 5 का मैप है वो देख सकते हैं। और मैं सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ एंट्रेंस गेट से। राइट now चक्री रोड पे दो एंट्रेंस गेट हैं जो सोसाइटी के बन रहे हैं। एक एंट्रेंस गेट आपका इस साइड पे आता है जिसकी आपको गूगल अर्थ पे इमेजेस भी मिल जाएंगी। एक्चुअल आप साइट पे विजिट करते हैं तो आपको प्रॉपरली ये एरिया डेवलप हुआ, प्रॉपर गेट मुकम्मल हुआ नज़र आएगा। ये एक्सेस रोड, एक्सेस एवेन्यू है 208 फीट वाइड। अब इसके थोड़ा सा पीछे आते हैं अराउंड कोई 200 मीटर्स बैक, तो यहाँ पे जो एरिया आपको मिलता है ये blue world city का फ्लैगशिप गेट है जो चक्री रोड पे एग्जिस्ट करता है। याद रहे कि ऑपोजिट साइड पे blue world city की जो अवामी ब्लॉक, अवामी ब्लॉक कहते हैं कि इस तरफ है, लेकिन ये सारा एरिया डाउनटाउन का बनता है। अवामी नेस्ट जो बेसिकली इस तरफ कहीं पे आएगा, तो जब फ्यूचर में स्मार्ट सिटी का इंटरचेंज से एक्सेस मिलेगी, लेट सपोज जो इंटरचेंज की मैं एक्सेस की बात कर दूँगा, इंटरचेंज कहाँ पे बनता है, तो ये एरिया है जो स्मार्ट सिटी का इंटरचेंज का है। अगर मैं गूगल अर्थ पे मेजर करके दिखाऊँ इस एरिया के साथ के डिस्टेंस कितना बनता है blue world city की एक्सेस पॉइंट पे, मैं मोटरवे से कंपेयर करता हूँ, ज़ाहिर सी बात है इंटरचेंज अंदर से आएगा लेकिन मोटरवे के पैरेलल ही आएगा, तो आपको उससे आइडिया मिल जाएगा कि ओवरऑल डिस्टेंस इंटरचेंज से कितना बनता है। या मैं ओवरऑल एक सिंपल लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ कि ये इंटरचेंज का पॉइंट है, लेट्स इंटरचेंज से आप एंटर होते हैं, आप इस तरफ आ जाते हैं, सारा ओवरसीज सेंट्रल का एरिया जो कैपिटल स्मार्ट की अपनी प्रीमिसेस हैं। जाहिर सी बात है कि इससे तो कोई रोड एक्सेस नहीं आएगा इस इंटरचेंज के ऑपोजिट साइड से, यानी मोटरवे के इस तरफ से, क्योंकि ऑपोजिट साइड लैंड जो है वो blue world city के पास ज़्यादा है, तो इस साइड से जो एरिया बनता है जो अवामी नेस्ट की तरफ कनेक्ट करेगा, अराउंड 5.18 किलोमीटर के डिस्टेंस पे आपको अवामी नेस्ट का एरिया मिलता है, जो blue world city के पास अभी ग्राउंड पे 87,500 की बुकिंग के साथ, यानी सतासी हज़ार पाँच सौ और नौ हज़ार आई थिंक सात सौ पचास या नौ हज़ार समथिंग है, उसकी इंस्टॉलमेंट दे के आप यहाँ पे प्लॉट बुक कर सकते हैं, वो भी चार साल के पेमेंट प्लान पे। इन एनी केस फिलहाल तो साइड पे बात करते हैं कि blue world city का जो प्रॉपर एंट्रेंस गेट है उससे जो General 5 का डिस्टेंस है वो कितना बनता है। ये जो सारा एरिया है इसका मैं डिटेल से इसलिए एक्सप्लेन करूँगा ताकि जिन मेंबर्स की ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट है उनको भी अपनी इन्वेस्टमेंट प्रॉपरली एक फॉलोअप मिल सके कहाँ स्टैंड करती है, और जिन्होंने इन्वेस्टमेंट अभी करनी है उनको भी फॉलोअप मिल सके कि उनकी इन्वेस्टमेंट वो कहाँ पर करने जा रहे हैं। राइट now ये जो पॉइंट है हॉर्स मैस्कट्स वाला, ये पॉइंट जो है डिस्टेंस का बनता है zero point eight six kilometre का। इस पॉइंट से आप आगे की तरफ मूव करते हैं, ये आपका वाटर थीम पार्क आ जाता है। वाटर थीम पार्क जो है एक सौ बत्तीस कनाल का एरिया है, जो कि बहुत बड़ा एरिया बनता है मेरे ख्याल से। और इससे आगे आपका इस पॉइंट से 1.81 किलोमीटर, सॉरी मैं लास्ट वीडियो के दौरान कहा था 2.4 किलोमीटर, लेकिन एक्चुअल डिस्टेंस जो है वो ये डिस्टेंस बनता है आपका 1.81 किलोमीटर का। हाँ, ये जो एरिया है जिस जगह जाके कनेक्ट करता है 1.81 किलोमीटर, जहाँ पे स्पेसिफिकली ये दो कनाल के प्लॉट्स हैं, plot number nine sorry eighty six seventy eight से लेकर एटी सिक्स तक जो स्ट्रिप है, ये वाला एरिया भी नॉन डेवलप्ड है, इसमें एज सच डेवलपमेंट फिजिकली ज़मीन पे नहीं है। यस, सिर्फ सिंपली आपको ब्राउन हुई लैंड नज़र आती है। इन एनी केस ब्राउन हुई तो ज़ाहिर सी बात है ज़मीन सोसाइटी के पास मौजूद है। हाँ, blue world city के पास रकबा जो है वो बहुत ज़्यादा मौजूद है, डेढ़ लाख कनाल वो क्लेम करते हैं, बट लेट सपोज डेढ़ लाख कनाल को अगर आप देखते हैं तो सोसाइटी जब फ्यूचर में यह मुकम्मल डिलीवर हो गया ऐसे दस या पंद्रह साल बाद, तो एक बहुत बड़ा शहर बन के सामने आएगा। अच्छा जी, इसके साथ ही बिल्कुल आपको इस एंट्रेंस पॉइंट के अलावा अगर आप ये दूसरा रूट इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जो ये वाला एवेन्यू है इससे आगे जाते हैं, मैं इसको ख़त्म कर ज़रा, तो आपको यहाँ पे जाके फोर्सेस कैडेट कॉलेज की प्रीमिसेस मिलती हैं, जो आप फिजिकली ग्राउंड पे ये देख सकते हैं कि दो बिल्डिंग्स जो है इनकी ऑपरेशनल है, और ये जो बिल्डिंग है ये भी स्ट्रक्चर बन रहा है, यानी जो ये बिल्डिंग है इसका स्ट्रक्चर बन रहा है।
ये मैप से आपको अंडरस्टैंड हो जाएगा। आप इसमें बेसिकली बननी तो पाँच, एक दो तीन चार पाँच, मेरे में तीन बिल्डिंग्स हैं और ये बाकी ग्राउंड्स के लिए एरिया है। मैप पे मैं क्लियर नज़र आ जाएगा। एक्चुअली मैप पे इतने पिक्सल क्लियर नहीं है, बट मेरा ख्याल है कि ये वाला एरिया ग्राउंड का होगा और ये स्ट्रक्चर होंगे जो ऑफिस के लिए बन, जो blue world city के फोर्सेस कैडेट कॉलेज के होंगे। नहीं सॉरी, ये जो एरिया साथ ग्राउंड के लिए रिजर्व्ड है, ये सारे बिल्डिंग के स्ट्रक्चर हैं जिनमें से one two three four five six seven eight, eight structures हैं, एट बिल्डिंग्स हैं, जिनमें से आपको इस वक्त ग्राउंड पे एक दो तीन बिल्डिंग ज़मीन पे फिजिकली मिलती हैं और जो ग्राउंड है वो भी फिजिकली आपको प्रॉपर अलाइनमेंट के साथ मिलता है। इसमें प्लांटेशन वगैरह भी होनी है, बट इन एनी केस ये एरिया आपको फिजिकली ग्राउंड पे मिलता है। वीडियो का जो स्टार्टिंग पॉइंट था वो ये वाला एरिया था और इस एरिया से अगर देखते हैं तो सबसे पहले सीधी साइड पर सामने आपको ट्रफलगर स्क्वायर का एरिया मिलता है। ये सारा आपका ट्रफलगर स्क्वायर है। इसके अपोजिट साइड पे यहाँ पे हॉस्पिटल का प्लॉट है, गेस ये हॉस्पिटल का प्लॉट है आपका, ये बनता है वन ट्वेंटी सिक्स समथिंग कनाल का प्लॉट है, वन सिक्सटी टू कनाल का, सॉरी ये मैप ज़रा क्लियर नहीं है, लेकिन वन सिक्सटी टू कनाल का प्लॉट है। और यही आगे एक्सेस एवेन्यू कंटिन्यू करता है जो जाके सेकंड गेट के साथ कनेक्ट करता है। ये School Avenue जो है यही आगे जाके कनेक्ट करता है। राइट साइड पे जिसका हॉलीवुड डिस्ट्रिक्ट है, जिसमें मैप पे वन कनाल और टू कनाल के प्लॉट्स शो हो रहे हैं। अब यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हुई, जब डेवलपमेंट होगी तो डेफिनेटली मैं अपडेट कर दूंगा। इसमें सिर्फ एक पॉइंट ऐसा है, मैं आपको पॉइंट भी बताता हूँ कि जिस पॉइंट पे आपको एक बिल्डिंग बनी हुई साइड पे नज़र आती है वो ये वाला पॉइंट है। इसकी एलिवेशन अच्छी है क्योंकि मैं जब साइड पे खड़ा वीडियो बना रहा था तो ये एक पहाड़ी टाइप फील हो रही थी, तो इसकी एलिवेशन एक अच्छी एलिवेशन है, ये आप देख सकते हैं। इस एरिया में अभी तक मेरा नहीं ख्याल किसी मेंबर को पोजीशन मिला हो। हाँ, स्ट्रीट से कुछ अलाइनमेंट वगैरह ड्रॉ हुई ज़रूर है, लेकिन एक्चुअल ग्राउंड पे चीज़ें उस तरह से एग्जिस्ट अभी नहीं करती, माँ सिवाय इस प्लॉट के जो प्लॉट नंबर बनता है आपका, प्लॉट नंबर मेंशन नहीं है यहाँ पे, लेकिन I think ये पेयर प्लॉट है जहाँ पे बनता है फेसिंग पार फेस, तो ये प्लॉट बनता है इसका। ये चले आते जी जनरल ब्लॉक है दोबारा से स्कूल रोड की तरफ। अगर हम स्कूल रोड की बात करें तो सबसे पहले इसकी इस पॉइंट से हम चार साइड्स का डिस्कस कर लेते हैं। इसकी नॉर्थ साइड पे आपकी जो चीज़ आती है वो आता है आपका हॉलीवुड ब्लॉक, ईस्ट साइड पे इसका जो सेक्टर वन से सेक्टर फोर तक है वो आता है। इसकी वेस्ट साइड पे आपका जो एरिया आता है वो सेक्टर फाइव है। और अगर हम बात करें साउथ साइड पे तो नीचे वाली साइड पे आपका ओवरसीज़ का जो एरिया आता है, I think ये यहाँ पे वाटर फ्रंट कोई रोड जाएगा। मेरे पास का मैप नहीं है, लेकिन जब मैप होगा तो इंशाल्लाह मैं वो भी शेयर कर दूंगा। ये धुलियाल गांव जो है इसके साथ ही बिल्कुल I think water front का एरिया बनता है, क्योंकि यहाँ पे रिवर जो पास कर रहा है तो I think इसी रिवर की निस्बत से इसका नाम वाटर फ्रंट रखा गया है। बट let's see, क्योंकि blue world city की डेवलपमेंट ऑन ग्राउंड जो थोड़ी सी as compare to any other project, जैसे इसी रोड पे कैपिटल स्मार्टी है, थोड़ी लैग करती है। तो जब चीज़ें डिलीवर होंगी ज़ाहिर सी बात है मैं बता दूंगा। मैं एक्सपेक्ट करता मैं blue world city की जब वीडियो बनाऊंगा डेढ़ लाख कनाल की, जब मैं सुनता था ना हमेशा डीलर जो प्रमोट करते थे डेढ़ लाख कनाल डेढ़ लाख कनाल, तो मैं एक्सपेक्ट करता जब मैं साइट पर जाऊँगा वीडियोज़ बनाऊँगा तो शायद एक पूरी कह लें कंटेंट की एक सीरीज़ होगी, यानी कि पचास साठ वीडियोज़ निकलेंगे साइट की। बट छः या सात वीडियोज़ में वो सारा एरिया ख़त्म हो जाता है क्योंकि एरिया बहुत कम डेवलप्ड है। मैं गूगल अर्थ पर अगर मेजर करूँगा ज़ाहिर सी बात है कुछ मेंबर डिसार्ट होंगे कितना कम एरिया है, बट उसमें मैं नहीं जाता।
राइट नाउ ये School Avenue को देखें तो लेफ्ट साइड फोर्सेस कैल कॉलेज है, उसके साथ ग्राउंड है, फिर पार्क है, फिर आगे आते हैं इस रोड पे one thirteen to one thirty eight चार चार कनाल के ये प्लॉट्स हैं। I don't know ये किस लिए प्लॉट रिजर्व्ड हैं, मे बी कुछ फार्म हाउसेज के लिए हों या maybe residential apartment, but main road पे फार्म हाउसेज नहीं होते, हमेशा रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स ही होते हैं या कमर्शियल प्लॉट्स होते हैं। लेकिन कमर्शियल को सोसाइटी ने मार कर रखा है इस ब्लू वाले कलर से, तो वो कलर यहाँ पे शो नहीं हो रहा, तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे सिंपल रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स ही होंगे। इसकी बैक साइड पे सारे जो प्लॉट्स हैं वो seventy five into one twenty के प्लॉट्स हैं, दो कनाल के प्लॉट्स। अगर हम दो कनाल के प्लॉट्स की बात करें स्पेसिफिकली तो जो ये पहली जो स्ट्रीट बनती है स्ट्रीट एटीन, इसके तमाम प्लॉट्स हैं वो डेवलप्ड हैं, जिसमें प्लॉट नंबर वन से लेकर प्लॉट नंबर नाइनटीन बनता है स्ट्रीट सेवनटीन पे, और प्लॉट नंबर ट्वेंटी से लेकर प्लॉट नंबर थर्टी एट तक बनता है आपका स्ट्रीट नंबर सिक्सटीन पे और एटीन पे। स्ट्रीट सिक्सटीन और एटीन बीच में इनको एक वाटर चैनल है, ये एरिया डिवाइड करता है, इस पर कोई पुल नहीं बनाया हुआ, तो ये वाटर चैनल आपस में दोनों को डिवाइड करता है। अच्छा जी, इस तरह स्ट्रीट वन सेवनटीन का नाम पूरा सेवनटीन ही है। अब ओवरऑल बात करें तो स्ट्रीट सेवनटीन, सिक्सटीन, एटीन एरिया मुकम्मल डिलीवर्ड है। अच्छा जी, आगे चलते हैं इसी स्ट्रीट से, स्ट्रीट फिफ्टी वन आ जाती है, स्ट्रीट फिफ्टी आ जाती है, तो ये एरिया ये मुकम्मल डिलीवर्ड। लेकिन यहाँ पे मैप पे मुझे एक चीज़ अंडरस्टैंड नहीं हुई कि सोसाइटी की तरफ से मैप पे यहाँ पे प्लॉट जो है वो दो कनाल गिवन है, लेकिन यहाँ पे कोई और कमर्शियल बिल्डिंग या कुछ और बन रहा है, मैप पे शो नहीं हो रहा था, इसलिए उसको वीडियो के दौरान मार्क नहीं किया गया। मे बी ये कॉर्पोरेट ऑफिस हो, लिखा तो गूगल अर्थ पे किसी ने कॉर्पोरेट ऑफिस की लोकेशन डाली हुई है, I don't know किसने डाली हुई है, बट ये कॉर्पोरेट ऑफिस यहाँ पे साइड पे शायद बन रहा हो। ये दो दो कनाल के जो प्लॉट्स हैं उनकी स्पेस पे बन रहा है। अच्छा जी, वापस आते हैं पीछे, वापस दोबारा उसी स्ट्रीट पे। स्ट्रीट थर्टीन की अगर बात करें तो डेवलप्ड है। स्ट्रीट एटीन की बात करें, स्ट्रीट थर्टीन के बाद आती है जी street twenty two, street twenty one, street twenty, तीनों स्ट्रीट मुकम्मल डेवलप्ड है। इवन जो स्ट्रीट ट्वेंटी पे एक घर की कंस्ट्रक्शन भी हो रही है। और स्ट्रीट ट्वेंटी के अलावा जो इस तरफ प्लॉट नंबर वन ज़ीरो फाइव है उस पर भी कंस्ट्रक्शन हो रही है, तो आपको इस साइड पर भी कंस्ट्रक्शन देखने को मिलती है। इसकी बैक साइड पे देखते हैं स्ट्रीट ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी फोर, इसके हालात देखें अगर तो जिन मेंबर्स के पास स्ट्रीट नंबर्स याद है हम अपने प्लॉट को खुद ही टैली कर लें कि उनका प्लॉट कहाँ पे लोकेट करते हैं, तो ये भी सारा एरिया डेवलप्ड है। अच्छा जी, पीछे जाते हैं इस एरिया में, तो यहाँ से ना आपका नॉन डेवलप पार्ट शुरू हो जाता है, यानी sector 5 मैं एक्सपेक्ट करता है एटी परसेंट मैंने वीडियो में बात की है या नाइन्टी परसेंट बात की है, बट ये sector 5 भी आई थिंक सो क्योंकि एंडिंग पार्ट है, इस तरफ भी नॉन डेवलप है, इस तरफ भी थोड़ा सा नॉन डेवलप है, around seventy, sixty five to seventy percent delivered है, rest of the area is non developed. और ये डिमार्केशन में यहाँ पे अगर प्लॉट आपने दो कनाल की शो किया तो डेफिनेटली इसको दो कनाल के प्लॉट में कन्वर्ट करें या नया नक्शा लॉन्च कर दें जिसमें दो कनाल के प्लॉट्स की जगह आपका प्रॉपरली जो भी आपका कॉर्पोरेट ऑफिस है वो शो हो रहा हो। लेकिन इस मैप पे चीज़ें थोड़ी सी डिफरेंट, और मैंने मैप बिल्कुल एक्यूरेट, आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि ये राउंड अबाउट जो है ना इसकी ग्रीनरी है, इसी के ऊपर जो मैप की ग्रीनरी है मैंने वो रखी हुई है, तो आपकी चीज़ें जो काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट हैं, वो चीज़ें नहीं है कि बिल्कुल मिसप्लेस हो रही हों। जैसे नीचे ग्रीनरी है उसी मैप की ग्रीनरी के मुताबिक मैंने ऊपर उस मैप को राइट एक्यूरेटली तरीके से उसको पेस्ट किया। लेकिन लेट्स सी कि blue world city में फ्यूचर में मैप को रिवाइज़ करता है कि नहीं करता।
अच्छा खैर ये ग्राउंड्स और इसकी तरफ आ जाएँ कमर्शियल की तरफ, तो जो पार्क वाला एरिया है वहाँ पे आपको 13.7 कनाल का जो पार्क है वहाँ पे एक वाटर टैंक रोड थ्री के साथ, और ये जो प्ले ग्राउंड है उनतीस कनाल का या तीस कनाल राउंड ऑफ कर लें आप। और मॉस्क के स्ट्रक्चर पे आपको जहाँ पे मॉस्क बन रही है वहाँ पे सिर्फ आपको सोसाइटी की तरफ से कुछ मटेरियल पड़ा हुआ नज़र आता है। ये राउंड अबाउट के साथ ही बिल्कुल आपको इसी सेंटर में राउंड अबाउट है। ये राउंड अबाउट के चार साइड्स हैं। 14.19 कनाल की मॉस्क है, पार्क है 13.7 कनाल का, कमर्शियल एरिया 25.68 कनाल का और प्ले ग्राउंड है twenty four nine point nine kanal, twenty eight point four nine kanal का, यानी साढ़े उनतीस कनाल का आपके पास प्ले ग्राउंड आता है यहाँ पे सेक्टर फाइव के लिए। प्ले ग्राउंड की जो स्ट्रीट्स हैं, कॉर्नर स्ट्रीट सारी कंप्लीटेड है, अंदर जो प्ले ग्राउंड का स्ट्रक्चर है वो इनकम्प्लीट है। स्ट्रीट 56 की बात करें जहाँ पे पचास बाई नब्बे के प्लॉट हैं, आठ सौ छत्तीस से लेकर आठ सौ पैंतालीस, ये प्लॉट जो हैं ये भी रोड तो बना हुआ है, जो मेंबर चाहें पोजीशन ले सकते हैं। उससे पीछे स्ट्रीट है, वहाँ पे एज सच रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। स्पेसिफिकली स्ट्रीट नंबर मैं बात करूँ स्ट्रीट नंबर 49 की और 52 की, फिर स्ट्रीट आ जाती है 48 की, तो इनके स्ट्रक्चर ज़मीन पे ऐसे कारपेटेड फॉर्म में नहीं है, लेकिन थोड़ा सा लेआउट प्लान समझ आता है। ये पार्शली कह लें कि डेवलप्ड भी हैं, नॉन डेवलप्ड भी हैं, लेकिन थोड़ा समझ आता है कि एरिया कौन सा बनता है। अच्छा, इस तरफ आ जाएँ पीछे। अब मैंने चार पार्ट से बड़ा सेक्टर है, तो मैंने जैसे बात की थी वीडियो के स्टार्ट में कि सारे सेक्टर एक तरफ और ये सेक्टर एक तरफ, तो बड़ा सेक्टर है। इस सेक्टर में इस साइड पे आ जाएँ, एंडिंग साइड पे, तो आपको जो स्ट्रीट्स मिलती हैं स्पेसिफिकली स्ट्रीट 46 है, स्ट्रीट 42 है, स्ट्रीट 45 है, 41 है, 42 है, 40 है एंड स्ट्रीट 43 है। इस एरिया का जो डेवलपमेंट है वो आपके सामने फिजिकल विटनेस कर सकते हैं। इवन तो बीच में ये वाला जो पार्ट है अराउंड, मैं मार्क करता हूँ कितने कनाल का पार्ट है, ये लिटिगेटेड फील हो रहा है क्योंकि यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से एज सच को मशीनरी की मूवमेंट नज़र नहीं आती। अराउंड पर फोर पॉइंट सेवन एकड़ का, फोर पॉइंट फाइव एकड़ कर लें तो उसको राउंड ऑफ कर लें नंबर को आपको, तो थर्टी सिक्स कनाल का एरिया बनता है जो आपको यहाँ पे लिटिगेशन है। अगर यहाँ पे प्लॉट्स की बात करूँ तो यहाँ पे स्ट्रीट आती है आपकी स्ट्रीट forty two, plot number five zero five से फाइव वन सिक्स और राइट साइड पे five twenty five to five seventeen plot number, ये वाले पार्ट जो हैं लिटिगेशन में आते हैं। इवन तो कुछ पार्ट फोर थर्टी सिक्स से लेके फोर फोर्टी थ्री तक जो ये प्लॉट्स हैं, इसका पार्ट जो है वो भी एक सर्टन पार्ट लिटिगेशन में आता है जो कि अभी तक प्रिक्योर्ड नहीं है। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि blue world city की जनरल ब्लॉक की ओवरऑल डेवलपमेंट। क्यों मैं ज़रा फैक्ट एंड फिगर पे ज़्यादा बिलीव करता हूँ और मैं जब एक्सप्लेन करता हूँ चीज़ें तो मैं ट्राई करता हूँ डिटेल में एक्सप्लेन करूँ। तो जिन मेंबर्स ने भी blue world city में इन्वेस्टमेंट कर रखी है, जनरल ब्लॉक में जिनका प्लॉट वैलिडेटेड है, तो उनके लिए अपडेटेड वीडियो है। अगर आपको इसी तरह की मजीद वीडियो भी देखनी हो जनरल blue world city के हवाले से तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं इसी तरह की डिटेल वीडियो आने वाले दिनों में इंशाल्लाह blue world city की बनाता रहूँगा ताकि मेंबर्स को अपनी इन्वेस्टमेंट पर रूटीन का फॉलोअप मिल सके। याद रहे कि जब general block, overseas block, water front block या दूसरे ब्लॉक लॉन्च हुए थे, हम blue world city काम नहीं करते थे। अब रिसेंटली जब उनका स्मार्ट सिटी का जेवी हुआ है तो डेफिनेटली एक बड़ा प्रोजेक्ट मजीद इनके साथ कोलेब्रेशन में आ गया है, तो उस चीज़ को आप ज़हन में रख सकते हैं कि हम उस प्रोजेक्ट के ज़ाहिर सी बात प्लेटिनम सेल्स पार्टनर हैं, तो इस वजह से हम इस प्रोजेक्ट को भी देख रहे हैं कि जब इंटरचेंज से इसको एक्सेस मिलेगी तो कैपिटल स्मार्ट सिटी में जो कि इन्वेंट्री है वो थोड़ी एक्सपेंसिव है और थोड़ी एलीट इन्वेंट्री काउंट होती है। तो जो लो इनकम जिनके पास ज़्यादा पैसे नहीं है और वो blue world city में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वो Makaan Solutions से राब्ता कर सकते हैं और आने वाले दिनों में Makaan Solutions के थ्रू आप इसमें स्पोर्ट्स वैली में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और बेहतरीन आफ्टर सेल सर्विसेज भी हासिल कर सकते हैं। ये ओवरऑल थी sector 5 की डिटेल वीडियो। इस तरह मैं इंडिपेंडेंटली सेक्टर 1 से लेकर sector 5 तक प्रॉपरली डिटेल वीडियो बाद में बना दूंगा ताकि मेंबर्स को अपनी इन्वेस्टमेंट पे प्रॉपर फॉलोअप मिल सके। Again back real time footage, इस बार अपनी स्क्रीन पे वही जो School Avenue की फुटेज देख सकते हैं। सामने आपको ट्रफलगर स्क्वायर भी नज़र आ रहा होगा। मैंने जैसे बात की थी वीडियो के स्टार्ट में कि जब मैं ये रिकॉर्ड करता तो साइड पे थोड़ी सी आंधी आ गई थी, तो इस वजह से थोड़ा सा वो पार्ट मैं नहीं कंप्लीट कर सका। लेकिन मैं sector 5 की कमिटमेंट करता हूँ, मैं दोबारा डिटेल वीडियो बनाऊँगा, इनफैक्ट स्ट्रीट वाइज वीडियो बना दूंगा ताकि मेंबर्स को, हर मेंबर को अपने इन्वेस्टमेंट पे प्रॉपर फॉलोअप मिल सके। So viewers, this was it from today. अगर आपको blue world city Islamabad में इन्वेस्टमेंट के हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।